पिछली कड़ियों में हम चर्चा कर चुके हैं कि अकबर ने जोधपुर तथा मेड़ता राज्यों की फूट का लाभ उठाकर पहले मेड़ता पर और फिर जोधपुर राज्य पर अधिकार कर लिया। हम यह भी चर्चा कर चुके हैं कि ईस्वी पंद्रह में अकबर ने आमेर की हिंदू राजकुमारी के साथ विवाह कर लिया। कुछ इतिहासकारों के अनुसार एक हिंदू राजकुमारी के अकबर के महल में पहुँचने का अकबर के शासन तंत्र में कुछ प्रभाव पड़ना अवश्यंभावी था। उसका पहला प्रभाव ईस्वी पंद्रह में तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति के रूप में दिखाई दिया। अकबर के दरबारी लेखक अबुल फजल ने लिखा है कि इस कर से बादशाह को करोड़ों रुपए साल की आमदनी होती थी, किंतु अकबर ने तीर्थयात्री कर को समाप्त कर दिया। राहुल सांकृत्यायन ने लिखा है कि केवल 22 वर्ष की आयु में अकबर हिंदू जनता के प्रति उदारता दिखाने का महत्व समझ गया था और तीर्थयात्री कर समाप्त करने के अगले साल ही ईस्वी पंद्रह में उसने हिंदुओं से लिया जाने वाला जजिया कर भी समाप्त कर दिया। यह कर उन लोगों से लिया जाता था जो मुस्लिम बादशाह के राज्य में रहकर भी इस्लाम अंगीकार नहीं करते थे। कुछ इतिहासकारों के अनुसार अकबर द्वारा ईस्वी पंद्रह में जजिया समाप्त करने की बात सही नहीं है। राजकुमार शर्मा राजे ने अपनी पुस्तक हकीकत अकबर में लिखा है कि अकबर ने जजिया समाप्त नहीं किया था, क्योंकि ईस्वी पंद्रह में बूंदी नरेश से हुई अकबर की संधि की ग्यारह शर्तों में एक शर्त जजिया कर से मुक्त रखने की भी थी। यदि वास्तव में अकबर द्वारा ईस्वी पंद्रह में जजिया कर को समाप्त कर दिया गया होता तो ईस्वी पंद्रह सौ उनहत्तर सत्तर में बूंदी राज्य जजिया कर से मुक्ति पाने की शर्त नहीं रखता। और न ईस्वी पंद्रह में जैन मुनि हीर विजय सूरी अकबर से गुजरात एवं काठियावाड़ के हिंदुओं को जजिया कर से मुक्त करने का अनुरोध करते। उपरोक्त दोनों घटनाएँ बताती हैं कि अकबर द्वारा हिंदुओं पर से जजिया कर हटाई जाने वाली बातें तथ्यात्मक न होकर केवल एक भ्रांति है। वास्तविकता यह है कि इस काल तक अकबर द्वारा हिंदू नरेशों के प्रति अपनाई गई नीति में उदारता का समावेश नहीं हुआ था। अतः ईस्वी पंद्रह में तीर्थयात्री कर एवं ईस्वी पंद्रह में जजिया कर समाप्त करने का कोई कारण दिखाई नहीं देता।
इस काल में अकबर एक ओर तो अपनी अजमेर यात्राओं के बहाने राजपूताना के हिंदू राज्यों को अपने अधीन कर रहा था तो दूसरी ओर इस अवधि में वह उत्तर भारत के अन्य हिंदू राजाओं को भी अपने निशाने पर ले रहा था। उन दिनों पंजाब के पहाड़ी हिस्से में व्यास और सतलुज नदियों के बीच नंदून नामक राज्य हुआ करता था। वहाँ का राजा गणेश बड़ा ही वीर और स्वाभिमानी था। वह आसपास के मुगल एवं अफगान जागीरदारों से युद्ध करता रहता था। एक बार वीरका के मुगल जागीरदार जान मोहम्मद बहसूदी ने राजा गणेश पर आक्रमण किया। राजा गणेश उसके सामने नहीं टिक सका तथा मोहम्मद बहसूदी के सैनिकों ने राजा गणेश का महल लूटकर उसे बंदी बना लिया और उसकी रानी को भी उठा लिया। राजा गणेश की समस्त संपत्ति लूट ली गई। किसी तरह राजा गणेश अकबर के मंत्री टोडरमल के पास पहुँच गया, जिसे अकबर ने राजा की उपाधि दे रखी थी। राजा टोडरमल ने राजा गणेश को अकबर के समक्ष प्रस्तुत किया। राजा गणेश ने अकबर को वचन दिया कि यदि उसे मुक्त कर दिया जाए तो वह जीवन भर बादशाह की सेवा करेगा। इस पर अकबर ने राजा गणेश को मुक्त कर दिया तथा उसे शाही सेवा में ले लिया। ईसवी पंद्रह में कड़ा के सूबेदार ख्वाजा अब्दुल मजीद ने अपने पड़ोसी राज्य पन्ना पर आक्रमण किया। ख्वाजा अब्दुल मजीद को अकबर ने आसफ खां की उपाधि दे रखी थी, इसलिए इतिहास की पुस्तकों में उसे आसफ खां ही लिखा गया है। अबुल फजल ने लिखा है कि वह ताजिक जाति का व्यक्ति था। इस जाति के लोग लेखन का कार्य किया करते थे, किंतु अकबर ने अब्दुल मजीद की प्रतिभा से प्रभावित होकर उसे कड़ा का जागीरदार नियुक्त कर रखा था। आसफ खां क्रूर प्रकृति का व्यक्ति था। उसने कड़ा क्षेत्र के हिंदू जागीरदारों एवं छोटे राजाओं का उन्मूलन करना आरंभ किया। इसलिए आसफ खां हिंदू शासकों में शीघ्र ही बदनाम हो गया। ईसवी पंद्रह में बादशाह का एक सेनापति गाजी खां तन्नूरी बादशाह के भय से पन्ना राज्य में चला गया। अकबर ने आसफ खां को आदेश दिया कि वह गाजी खां तन्नूरी को पकड़ लाए। जब आसफ खां ने पन्ना के राजा रामचंद्र से गाजी खां को पकड़कर शाही सेना को सौंपने के लिए कहा तो राजा रामचंद्र ने मना कर दिया।
दर्शकों को स्मरण होगा कि पन्ना के राजा ने कुछ समय पहले ही उस समय के सुप्रसिद्ध गायक तानसेन को अकबर की सेवा में भेजा था तथा उपहार आदि भेजकर अकबर के प्रति सदाशयता का परिचय दिया था। यहाँ तक कि कुछ अपराधी अकबर के राज्य से भागकर पन्ना चले आए थे, रामचंद्र ने वे भी मुगलों को सौंप दिए थे। किंतु गाजी खां तन्नूरी अपराधी नहीं था। वह पन्ना के राजा रामचंद्र का शरणागत था। इसलिए राजा रामचंद्र ने गाजी खां तन्नूरी को आसफ खां के हाथों सौंपने से मना कर दिया। इस पर आसफ खां ने पन्ना राज्य पर आक्रमण कर दिया। राजा रामचंद्र की सेना ने मुगल सेना का डटकर सामना किया, किंतु राजा रामचंद्र की सेना हार गई और राजा रामचंद्र को पन्ना के महल खाली करके बांधू नामक दुर्ग में चले जाना पड़ा। जब आसफ खां ने बांधू का दुर्ग भी घेर लिया तो राजा रामचंद्र ने अपने कुछ मंत्री अकबर के मंत्री बीरबल के पास भिजवाए। बीरबल को भी अकबर ने राजा की उपाधि दे रखी थी। बीरबल ने बादशाह अकबर से कहा कि पन्ना का राजा शाही सेवा में आने को तैयार है, इसलिए उसके विरुद्ध सैनिक कार्यवाही न की जाए। अकबर ने राजा बीरबल की बात मान ली। आसफ खां को अपनी जागीर में लौट जाना पड़ा, किंतु पन्ना का अत्यंत प्राचीन एवं वीर राज्य भी मुगलों के अधीन हो गया। अकबर द्वारा हिंदू नरेशों एवं जागीरदारों के उन्मूलन की यह प्रवृत्ति अपने शासनकाल के अंत तक बनी रही। वही राजा, जागीरदार एवं मुखिया अपने राज्य, सिंहासन एवं गद्दी पर बना रह सकता था जो अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेता था। अकबर के शासनकाल में आगरा से तीस कोस की दूरी पर साकेत नामक एक कस्बा हुआ करता था। इसके आसपास स्थित आठ गांवों को अटघड़ा कहा जाता था। इस क्षेत्र में मुख्यतः राजपूत जाति के परिवार निवास किया करते थे। ये लोग अकबर की अधीनता स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। अकबर ने इनके उन्मूलन का कार्यक्रम बनाया तथा इस जीत का श्रेय स्वयं लेने का निश्चय किया। अकबर के दरबारी लेखक अबुल फजल ने लिखा है कि अटघड़ा के लोगों का मुख्य कार्य डकैती, हत्या और उपद्रव करना था। इसलिए उस क्षेत्र के मुगल अधिकारी सदैव उनकी शिकायत किया करते थे। एक दिन अकबर शिकार खेलने के बहाने उस तरफ़ गया।
अबुल फजल ने लिखा है कि वहाँ पर हापा नामक एक ब्राह्मण ने अवसर देखकर बादशाह से अटघड़ा के लुटेरों की शिकायत की तथा कहा कि इन लोगों ने मेरे निरपराध पुत्र को मार डाला है तथा मेरी संपत्ति लूट ली है। यह सुनकर अकबर ने उस गाँव पर हमला किया। जब वहाँ के लोगों को बादशाह के आने का पता लगा तो वे लोग जंगलों में भाग गए। इस पर अकबर उन लोगों का पीछा करता हुआ परौंख नामक गाँव में जा पहुँचा। अकबर की सेना ने विद्रोहियों को घेर लिया। अबुल फजल ने लिखा है कि इस समय बादशाह के पास 200 सैनिक तथा 200 हाथी थे, जबकि विद्रोहियों की संख्या 4000 थी। अकबर ने हाथी पर बैठकर उन पर आक्रमण किया। कुछ राजपूत अकबर के हाथी तक पहुँच गए, किंतु अकबर ने उन्हें मार डाला। इस दौरान पंद्रह साल का एक राजपूत लड़का एक घर की छत पर खड़ा होकर वहाँ से अकबर के हाथी पर कूद पड़ा ताकि अकबर को मार सके। जुजार खां ने उस लड़के को मारना चाहा, किंतु अकबर ने उस लड़के के प्राणों की रक्षा की। स्पष्ट है कि अबुल फजल का सारा विवरण झूठ का पुलिंदा है। परौंख की लड़ाई में कोई डाकू नहीं लड़ रहे थे। वे राजपूत योद्धा थे और अपने स्थानीय स्वामियों की ओर से युद्ध कर रहे थे। अकबर अपने 200 हाथी सवारों की सहायता से 4000 डाकुओं को कैसे मार सकता था? निश्चित रूप से उन 4000 सैनिकों से लड़ने के लिए अकबर ने लगभग उतने ही अथवा उनसे अधिक संख्या में मुगल सैनिकों का उपयोग किया होगा। अबुल फजल जैसे लेखकों की चाटुकारितापूर्ण स्वामी भक्ति ने इतिहास का गुड़ गोबर करके रख दिया है। अगली कड़ी में देखिए, आसफ खां ने रानी दुर्गावती के महल में सोने के सिक्कों से भरे 200 घड़े लूट लिए। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।